दोस्तों इत्तेफाक देखिए, कल ही मैंने आपको वीडियो बनाकर शाम को बताया था कि भारत अमेरिका से 30 M Q nine Predator drone purchase कर सकता है, जिसकी कुल लागत आएगी तीन बिलियन डॉलर्स, यानी कुल बाईस हज़ार करोड़ के लगभग। अब दोस्तों इसके ऊपर कई सारे लोगों ने क्वेश्चन किया था Rustom 2 ड्रोन्स को, जो कि हमारा खुद का भारतीय स्वदेशी है, जिसे DRDO बना रहा है। और दोस्तों देखिए, आज ही इसी को लेकर एक खबर आ गई। वैसे मैं आज इस वीडियो को बनाने के मूड में नहीं था, लेकिन वही इत्तेफाक जो हुआ उसको लेकर ही मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों आप सब जानते हैं कि पहले हमारे Rustom 2 में जो इंजन लगाया गया था वो था 150 HP के आसपास, जिसके बाद इसकी पेलोड कैपेसिटी हो जाती थी कुछ तीन साढ़े तीन सौ किलो के लगभग, यानी तीन से चार या ज़्यादा हुआ तो पाँच एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलें ले जा सकता था। लेकिन दोस्तों इसके बाद फिर खबरें निकल कर आई थी कि दरअसल DRDO इसी Rustom 2 के लिए दो नए इंजन्स बना रहा है, जिसमें एक इंजन था 180 HP का और एक इंजन था 220 HP का। तो दोस्तों अब जो खबरें निकल कर आ रही है उसके आधार पर Rustom 2 ड्रोन्स के अंदर DRDO ने इंटीग्रेट कर दिया है 180 HP के एक इंजन को, जिसके बाद दोस्तों बताया ये जा रहा है कि इसकी पेलोड कैपेसिटी ये आप समझ लीजिए कि 500 किलोग्राम से ऊपर हो जाएगी। वैसे अभी भी अगर कंपेयर करें हम लोग अमेरिका के प्रेडेटर ड्रोन्स की, तो उसकी पेलोड कैपेसिटी है 1700 किलो के लगभग, लेकिन भारत के ड्रोन्स की इस 180 HP वाले इंजन के साथ भी पेलोड कैपेसिटी 500 किलो के आसपास होगी। खैर फिर भी पहले से ठीक है, something is better than nothing. इसके बाद दोस्तों बताया जा रहा है कि जो 220 HP वाला इंजन इसके अंदर इंटीग्रेट किया जाएगा, उसके बाद इसकी पेलोड कैपेसिटी हो जाएगी 700 केजी के ऊपर। वैसे अभी तो इसमें 180 HP का ही इंजन इंस्टॉल किया गया है। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि इसके ट्रायल्स कब लिए जाएंगे। ट्रायल्स को लेकर फिलहाल कोई भी खबरें नहीं आई है। मैं आपको बता दूं DRDO इस तरह के पांच प्रोटोटाइप के ऊपर काम कर रहा है, जो कि जल्दी ही बनकर तैयार हो जाएंगे और ये पांचों प्रोटोटाइप हमारी तीनों फोर्सेस को सौंप दिए जाएंगे, ताकि हमारी तीनों फोर्सेस अपने हिसाब से इनके यूज़र ट्रायल्स ले सके। बाकी ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी में हम जितना पिछड़ा हुआ समझ रहे थे भारत को या हमारे DRDO को, उतना एक्चुअली है नहीं। काफ़ी हद तक काम शुरू हम लोगों ने पहले ही कर दिया है। मैं आपको बता दूं कि दुनिया के ज़्यादातर देश इसी लेवल पर हैं। जी हाँ, इसी लेवल पर हैं। बड़े से बड़े देश भी आप ले लीजिए, कुछ एक देश ही ऐसे हैं जिन्होंने काफ़ी पहले से ही इसके ऊपर प्रिपरेशन शुरू कर दी थी, काम शुरू कर दिए थे और उन्होंने अपने ड्रोन्स तैयार कर लिए। अभी भी दुनिया के मोस्ट प्रॉब्ली कंट्रीज दूसरे देशों से ही इन्हें परचेस कर रही है। ड्रोन्स टेक्नोलॉजी के मामले में गिने चुने दो तीन देशों के नाम ही सामने आ रहे हैं। वहीं अगर चाइना की बात करें तो उसके ड्रोन्स तो फ्री में लेना भी बड़े महंगे पड़ते हैं।